नमस्कार दोस्तो मैं हूँ शैप महिसराम और आज मैं आपके साथ सेर करने जा रहा हूँ कोरियन स्पाइसी राइस केक की रेसिपी तो दोस्तो बने रहे ये वीडियो के एंड तक और अगर मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन जर पल का अठा और अब हम इसे गर्म पानी डालते हैं अब अंडाजे से डाले जैसा कि हम आठा लगाते रूटी बनाने के लिए उस तरीके से थोड़ी देर के लिए हम गर्म पानी इस तरीके से डाल के रख देंगे और साथ ही हम आड करेंगे नमक स्वादा नुसार और इन सब को मिक्स करके थोड़ा ठंडा होने देंगे जो गरम पानी हमने डाला है तो ठंडा हो चुका है और अब इसे हम हाथों से मिक्स करेंगे तो देख सकते हैं एक मेडियम सौट दो हमारा बन के त्यार हो चुका है और अब हिस्से हम दो तिन हिस्सों में कट करेंगे और थोड़ा सा सूखा चावल काटा लेंगे जिससे यह अच्छी तरीके से बन के त्यार हो जाए तो देख सकते हैं इस तरीके से लंबे-लंबे कर लेना है और एक साइज के टुकड़े हम त्यार कर लेंगे इस तरीके से और बाकी भी हम उसी तरीके से सब कट कर लेंगे तो देख सकते हैं इस तरीके से हमने त्यार कर लिया है और अब इसे हम बॉइल करने के लिए रखेंगे तो उसके लिए मैंने एक पतीले में गरम पानी किया है और अब हम इसमें एड़ कर देंगे और अब इसे हम तक्रीबन पंद्रा मिनिट के लिए बॉइल होने के लिए रखेंगे तो देख सकते हैं पंद्रा मिनिट हो चुका है और अब इसे हम निकाल लेंगे तो देख सकते हैं इस तरीके से हमने निकाल लेया है और अब इसे हम नॉर्मल पानी यानि की साधा पानी में डाल के रख देंगे और अब हम मसाली की तयारी करेंगे यानि किसकी तड़के की तो हमने एक पैन में तक्रीबं दो टेबल स्पून तेल लिया हुआ है अब हम इसमें आइड करेंगे तिल सफेद तिल वन टी स्पून और इसे हम थोड़ा तड़कने देंगे और साथ ही हम आड़ करेंगे लेसुन दो टेबल स्पूल बारिक कटा हुआ और अब हम इसमें आड़ करेंगे अध्रक बारिक कटा हुआ दो टेबल स्पूल साथ ही हम आड़ करेंगे सिम्ला मिर्च जो हमने एक पिस लिया हुआ है और उसे हमने लंबे लंबे टुकड़ों में कट कर लिया है इसे भी हम हलके से सौते कर लेंगे इसे बहुत जादा पकाना नहीं है और अब हम इसमें आइट करेंगे हरी मिर्च जो हमने चार लिया हुआ है बारिक कटा हुआ और अब हम इसमें आइट करेंगे तकरीबन आधा कप पानी और इसे हम उबलने देंगे और साथ ही हम आड़ करेंगे सेजुआन सॉस तक्रिबन दो टेबल स्पून और टोमेटो सॉस दो टेबल स्पून साथ ही हम आड़ करेंगे रेट चिली पाउडर तक्रिबन तीजपून वाइट पेपर हाप तीजपून इसे भी हम मिक्स कर देंगे साथ ही हम आड़ करेंगे स्वया सॉस वन टीजपून विनिगर वन टीजपून इसके बाद हम चीनी आड़ करेंगे वन टीजपून साथ हम आड़ करेंगे नमक स्वादा नुसार और इन सब को अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे और जैसे ये उबाल आने लग जाएगा उसके बाद हम जो राइस बॉल बना के रखा हुआ था पानी में वो हम आड़ कर देंगे तो देख सकते हैं कितनी अच्छी तरीके से बन के त्यार हो रहा है तो दोस्तों जैसा कि आप देख पा रहे हैं कि हमारा कोरियन स्पाइसी राइस के बन के त्यार हो चुका है तो चलिए अब इसे हम सर्व करते हैं तो सर्फ करने के लिए हमने एक प्लैटर लिया है और अब इसमें हम सर्फ करेंगे और इसके उपर आप चाहे तो थोड़ा रोश्टिट तिल से गार्निसिंग कर सकते हैं तो दोस्तो अगर ये वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा हो तो प्लीज लाइक करें और इसी तरह का और भी रेसिपिस देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बिल आइकन दमाना बिल्कुल भी न भूले दोस्तो उससे मेरे आने वाले हर वीडियो की नोटि